इसकी चर्चा है। फिर लेशिया का स्वरूप क्या है, लेशिया कर्म का स्वरूप क्या है, निधति निकाचित जो कर्म है, हम कई बार सुनते हैं कि वो इतने मतलब निधति निकाचित जो हम कहते हैं कि भाई तीव्र कर्म परमाणु है जो बंधने बंधने के बाद निकलना काफ़ी मुश्किल है, और ऐसा कई बार हम लोग सुनते हैं। तो इसका क्या स्वरूप है, निधति निकाचित कर्म कर्मों का क्या स्वरूप है, वो सोलह पुस्तक के अंदर की हुई है। और कर्म आदि जितनी भी स्थितियां हैं उसका विस्तार से स्वरूप का वर्णन सूक्ष्म सूक्ष्म तरह से यहाँ पे किया हुआ है। अभी ये हम सोलह पुस्तक की बात हो गई, इसमें एक से पाँच खंड का स्वरूप इसके अंदर आ गया। अभी हम छठा खंड की बात करें, छठा खंड का नाम है महाबंध। अभी महाबंध की टोटल सात पुस्तकें हैं और सातों के सातों पुस्तकों का वर्णन भूतबली आचार्य ने किया हुआ है। अभी सात पुस्तकें जो है उसमें आ, हम डिवाइड कर देते हैं तो टोटल तीस हज़ार श्लोक हैं। अभी ये जो चार प्रकार के हमें बंद कहे हैं, प्रकृति बंध, प्रदेश बंध, स्थिति बंध, अनुभाग बंध। अभी ये जो प्रकृति बंध है उसकी एक पुस्तकें हैं और बाकी के जो तीन है उसकी दो दो पुस्तकें हैं, मतलब प्रदेश बंध, स्थिति बंध और अनुभाग बंध, ये तीनों की दो दो पुस्तकें हैं। इस इस तरह से कुल मिलाकर सात पुस्तकें हैं। और इस तरह से यहाँ पे Dhawla Granth है इसकी यहाँ पे हमने संक्षिप्त में चर्चा देखी। अभी कई बार हमें प्रश्न होता है कि भाई इतनी सारी सूक्ष्म चर्चाएं हैं, इतने कर्म कर्म का क्या स्वरूप है, तो हमें ये सब क्यों पढ़ना चाहिए, मतलब ये सब पढ़ने से हमें क्या मिलेगा, क्योंकि हमारा मूल उद्देश्य तो है कि हमें आत्मा का अनुभव करना है। तो ये सब हमें मतलब ये कर्म इतने, ये गुणस्थान इतना, ये मार्गणा इतनी, तो ये सब हमें क्यों पढ़ना चाहिए, हमें तो सीधा सीधा आत्मा का ही बात हमें आप हमें बताओ। लेकिन अगर हम यहाँ पे हम समय सार की बात करें तो समय सार में गाथा पचास से लेके फिफ्टी फाइव मतलब पचास से लेकर पचपन गाथा तक जीव का अजीव के साथ किस तरह से संबंध पाया जाता है, इसकी यहाँ पे अच्छी सी चर्चा है। और हम कहते हैं कि भाई छठी गाथा है जो है वो भी गुणस्थान के ऊपर चर्चा की हुई है। अभी जीव को अजीव का स्वरूप ही नहीं पता होगा, मेरे अंदर अजीव का क्या स्वरूप है, मतलब कैसे कर्म परमाणु मेरे साथ बंधे हुए हैं और तभी मैं उसको निकाल पाऊंगा ना। आप समझ रहे हो, मतलब अजीव को पता ही नहीं है कि मेरा वास्तव में स्वरूप क्या है। जैसे हमारे पैर में कुछ कांटा लगा हुआ हो तो हमें सबसे पहले कांटा कहाँ पे लगा हुआ है, कांटा का स्वरूप क्या है, मतलब किस जगह पे लगा हुआ है, हमें उसका उसका पहले विश्लेषण करते हैं, फिर हम कांटे को निकालते हैं। ठीक है, तो इसी तरह से हमारे अंदर जितने भी ये मार्गणा, गुणस्थान, कर्म परमाणु जितने भी है, तो ये सब कांटे की तरह है।
ये कांटे की तरह जितने भी है, इसको हमें पहले समझना पड़ेगा और फिर बाद में हम उसको पूरा निकाल सकते हैं। तो हम समझेंगे ही नहीं तो फिर हम निकाल कैसे सकेंगे? इसका स्वरूप ही हम नहीं समझेंगे तो फिर मैं कितना शुद्ध हूँ वो हम अनुभव ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये सब अशुद्धियाँ से माध्यम से मैं कितना शुद्ध हूँ ये हमें इसका पता चलता है। तो हम सभी लोगों को इसका अध्ययन ज़रूर करना चाहिए, ज़रूर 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 करना चाहिए, क्योंकि इसी से ही जीव का स्वरूप वास्तव में पता चलता है। और हम कहें कि भी जैन दर्शन में दो पार्ट हैं, आगम और एक अध्यात्म। आगम जो है वो नींव है और अध्यात्म जो है वो ऊपर का महल है। तो हम आगम का स्वरूप समझेंगे तो ही हमारा अध्यात्म अच्छा बन पाएगा, वरना अच्छा नहीं बन, मतलब हम स्वरूप ही नहीं समझेंगे तो नहीं बन पाएगा। तो इस तरह से हमें ये इससे माध्यम से सात तत्वों का स्वरूप का श्रद्धान हमें वास्तव में पता चलता है। और इससे हमें आ, हम कह सके भी मैं कहाँ पे कितना शुद्ध हूँ इसका हमें अनुभव होता है और हम शुद्धोपयोग की ओर हम और आगे बढ़ सकते हैं ये, ये सभी का स्वरूप जानने से। तो आ, ये सभी हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। और आचार्य वीरसेन, आचार्य धरसेन स्वामी, पुष्पदंत स्वामी और भूतबली ने उन्होंने हमारे ऊपर अनंत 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 उपकार किया हुआ है। और आ, हमें ये पढ़कर हम अपने ऊपर, अपने आत्मा के ऊपर उपकार कर सकते हैं और हम मोक्ष मार्ग की ओर हम सभी लोग आगे बढ़े और हम सभी लोग भगवान बने, हमें सभी को शुद्धोपयोग की प्राप्ति हो और हम अतीन्द्रिय आनंद का अनुभव करें, ऐसी मंगल भावना के साथ आ, ये यहाँ पे पूर्ण करते हैं। जय जिनेन्द्र, ओम नमो सिद्धेभ्यः।